ये देखिए मेरे पास एक विनेगर की बॉटल है, ये खाली है और हम इस तरह की बॉटल्स को अक्सर फेंक देते हैं, बट इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि इस तरह की सॉस की बॉटल का, सोया सॉस की बॉटल का या फिर सिरका की बॉटल को इस्तेमाल कर सकते हैं हम एक नई चीज़ बना करके। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से इसके रैपर को हटा दिया है मैंने और इसे कपड़े से अच्छे से पोंछ लें और इसके बाद मैं इसे कलर कर रही हूँ। तो मैंने ये फैब्रिक कलर्स लिए हैं और स्पॉन्ज के ऊपर हल्का सा कलर लगाया है और इस तरह से टैप करते हुए इसे कलर करना है। तो मैं इसे तीन कलर में कलर करूँगी, आप अपने हिसाब से कोई से भी तीन कलर ले सकते हैं। मैच करते हुए कलर लेंगे तो बॉटल का लुक ज़्यादा अच्छा आएगा। और इसी स्पॉन्ज के ऊपर मैंने वाइट कलर लगाया है जिसमें हल्का सा पिंक भी मिक्स है, तो ये एक शेडिंग देगा इसमें। और इस तरह से सेंटर का पार्ट में लाइट पिंक रखूँगी। इसके बाद ऊपर का पार्ट मैं ऑरेंज कर रही हूँ। तो इसी स्पॉन्ज के एक कॉर्नर पर मैंने ऑरेंज कलर लगा लिया है और इसे भी हमने इसी तरीके से टैप करते हुए बॉटल के ऊपर लगाना है। ये प्लास्टिक की बॉटल है, बट आप कांच की बॉटल के ऊपर भी इसी तरीके से कलर लगा सकते हैं। ब्रश से कलर लगाने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है, बट स्पॉन्ज से इनके ऊपर काफ़ी अच्छे से कलर हो जाता है और एक डिज़ाइन जैसा भी बन जाता है। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसे कलर कर लिया है, अच्छे से हर जगह कलर लगा दिया है। अब इसके कैप को हटाकर भी हमने ऊपर के पार्ट को अच्छे से कलर करना है। तो इस तरह से हमने इसको तीन शेडिंग दे दी है। एक बॉटल को हमने तीन कलर में कलर कर लिया है। ये देखिए अब हम इसके ऊपर इस तरह से डिज़ाइन बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने एक ईयरबड ली है और उसको मैं बस कलर में डिप कर रही हूँ और इस तरह से यहाँ पर डॉट्स बना रही हूँ, जिससे इसमें एक अलग ही डिज़ाइन बनकर आएगा। तो ये देखिए लाइन के अकॉर्डिंग मैं इसमें डॉट्स बना रही हूँ। आप चाहें तो इसे इतना ही कलर कर सकते हैं, ऊपर के पार्ट में ही डॉट्स बना सकते हैं, बट मैं ये डॉट्स पूरे बॉटल के ऊपर बना रही हूँ जिससे ये एक साथ दिखेगी। तो ईयरबड बहुत ही अच्छी है इस पर डॉट्स बनाने के लिए, बहुत ही आसानी से आप इसमें एक साइज़ के डॉट्स बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है ये किसी भी तरह की बॉटल को डेकोरेट करने का। तो आप सिर्फ पाँच मिनट के अंदर किसी भी बड़ी साइज़ की बॉटल को भी डेकोरेट कर सकते हैं इस तरह से। तो मैंने ये जो डॉट बनाए हैं, आप इन डॉट के बिना भी इसे इसी तरह से रख सकते हैं। सिर्फ दो तीन कलर से आप इसे कलर कीजिए और उसके बाद जो इसका ऊपर का पार्ट है उस पर आप कोई लेस लगा सकते हैं या फिर इस तरह के स्टोन्स लगा करके भी उसे डेकोरेट कर सकते हैं, जिससे ऊपर का पार्ट हाइड हो जाएगा और ये सुंदर भी दिखेगा। तो आप इसे अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकते हैं, बिना डॉट्स के भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये तीन चार कलर के साथ वैसे ही बहुत सुंदर दिख रही है।
तो अगर आपके पास इस तरह के स्टोन्स की लेस नहीं है तो जो नॉर्मल लेस आती है, आप उसे फेविकॉल से चिपका दीजिए, इसके ऊपर एक छोटा सा पीस लगा दीजिए। और ये देखिए, हमने एक सिंपल सी बॉटल को एकदम नए लुक में कन्वर्ट कर दिया है और ये बहुत ही सुंदर लग रही है। आप इसे कहीं पर भी रखेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखने वाली है। इस तरह की बॉटल आपके पास पेयर में है या तीन चार बॉटल आपके पास है तो आप उनको अलग अलग कलर्स में इस तरह से कलर करके एक साथ लगा करके रखेंगे तो भी वो बहुत सुंदर दिखेंगे। आप चाहें तो इनके अंदर फेरी लाइट्स भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर फ्लावर बंचेस डाले हैं तो ये फ्लावर पॉट की तरह से भी आप इसका यूज कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से भी बहुत ही सुंदर दिख रही है बॉटल। तो अब से आपके किचन में जितनी भी तरह की बॉटल्स निकलती हैं, छोटी या बड़े साइज़ में, प्लास्टिक की या कांच की, आप उनको बहुत ही आसानी से इस तरह से डेकोरेट कर सकती हैं और अपने घर को सजा सकते हैं। तो इन्हें फेंकिए मत, इस तरह से इस्तेमाल कीजिए। तो ये था आज का video. Thanks for watching.